फ्रेंज इस वीडियो को देखिए मैं किसी को WhatsApp पे मैसेज सेन करूँगा और उस तरह से आटोमेटिक रिप्लाई आ जाएगी आप देख रहे हैं मैं WhatsApp पे एक फ्रेंज को साच कर रहा हूँ उनको मैं मैसेज भेज़ूँगा देखिए मैं उनको हेलो लिक के भेज रहा हूँ देखिए मैं WhatsApp पे हेलो लिक के भेज दिया अब उस तरह से आटोमेटिक रिप्लाई आ जाएगी देखिए सेंड हो गया देखिए आटोमेटिक रिप्लाई आ गई है तो किस तरह से इस सेट आप को आप कर सकते हैं अपने WhatsApp पे इस वीडियो में मैं आपको लाइब दिखा रहा हूँ सबसे पहले मोबाईल की प्ले स्टोर ओपिन करना होगा मैं प्ले स्टोर ओपिन किया हूँ अब यहाँ पर साच बार में यहाँ पर टाइप करना होगा WhatsApp Business देखिए मैं WhatsApp Business एप्लिकेशन को मैं डाउनलोड करूंगा और किस तरह से सेट आप किया जाता है मैं वह भी आपको दिखाँगा ठीक है दोस्तों अकसर अपने देखा होगा बहुत सरे कंपनी को जब WhatsApp मैसेज भेशते है तो आटोमेटिक रिप्लाई आती है वही सेटप मैं आपको करके दिखा रहा हूँ तो देखिए एप्लिकेशन मेरा अल्रेडी इंस्टॉल है तो मैं उपिन पे क्लिक कर दिया देखिए आप यहाँ पर एग्री एंड कॉंटिनु पे क्लिक कर दिया उसके बाद बाइडिफल एक नमबर शो कर रहा है लेकिन मैं नीचे क्लिक करके मैं दूसरा नमबर को यहाँ पर इंटर करूंगा ठीक है देखिए मोबाइल नमबर इंटर हो गया आप नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया उसके बाद ओके अब यहाँ पर एक ओटीपी आएगी ओटीपी के लिए वेट करना होगा देखिए ओटीपी वेटिफाई हो रहा है अब यहाँ पार देखिए नॉट नाउ नॉट नाउ पर क्लिक कर दिया अब यहाँ पार नेम टाइप करके नेक्स्ट आप यहां पर use पे क्लिक कर दिया और उसके बाद यहां पर नीचे next का बटन दिखारते रहा है अप यहां पर कुछ settings आपको यहां पर create करना होगा आपको follow करना होगा जैसे यहां पर देखिये business profile आप यहां पर देखिये always masses और grading masses तो यहाँ पर देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ जैसे यहाँ पर क्लिक करके Always Message यहाँ पर ओन कर देना होगा क्योंकि Always Message Send होगा और अब यहाँ पर देखिए आप खुद भी यहाँ पर टाइप कर सकते हैं किस तरह की Message आप भेजना चाहते हैं और वहाँ पर बाइडिफल्ट एक Set है अब यहाँ पर देखिए सेडूल यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ इंस्ट्रक्शन फॉलो करके Customize कर सकते हैं अब यहाँ पर देखिए Reception यहाँ पर क्लिक करके Everyone कर दिया तो चलिए Setup हो गया अब उपर में देखिए Sip यहाँ Sip पर प्लिक कर दिया तो चलिए Friends मैं जो Setup किया वह successful हुआ के नहीं आप मैं बैक करके दूसरा WhatsApp एकाउंट ओपेन करके वहाँ से WhatsApp मेसेज करके चेक करके दिखूंगा Auto Reply होता के नहीं तो देखिए मैं यहाँ पर Hello लिक के Send कर दिया देखिए Send हो गया अब वहाँ से Auto Reply आता के नहीं मैं भी थोड़ा Net Slow है तो मैं थोड़ा Back करके Refresh करके देख रहा हूँ देखिए Message आ गया मैं Message पे Open करके आपको दिखा रहा हूँ देखिए यह पर देखिए Thank You for Your Message देखिए Auto Reply आ गया Friends इसी तरह से आप WhatsApp Business App पे Register करके Setup करके Auto Reply ला सकते है जो मैं आपको लाइब दिखाया उमद है वीडियो आपको अच्छा लागा होगा वीडियो अगर अच्छा लागे तो एक लाइक जरू देना और Subscribe तो कर दो यार धन्यवाद क्यां है क्या öyle खो या מא सकत्वाचह